किसी ने क्या खूब कहा है खुश नसीब है वो जिसने अपने आज का समझदारी से इस्तेमाल किया क्योंकि कल कभी आता नहीं और आज कभी जाता नहीं नमस्कार दोस्तों मेरा नाम प्रेम प्रकास पांडे है आज अपने चैनल पर एक नई बहतरीन प्रेनादाय कहानी लेकर करके आया हूँ दोस्तों आज की कहानी से हम सीखेंगे कि बरतमान में कैसी भी परिस्थिती हो पर जो अपना काम है उसे करते रहें तो उसका क्या लाब होता है तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और सुनते हैं आज की कहानी जिसका सीर्षक है बर्तमान में भविस्य का काम सूखे के कारण माधवपुर गाओं के किसान बहुत परिसान थे धर्ती से पानी गायब हो चुका था टुब्बल जवाब दे चुके थे खेती करने के लिए सभी बस इंद्र की किर्पा पर निर्भर थे पर बहुत पूजापाथ और यगों के बावजूद बारिस होने का नाम नहीं ले रही थी हर रोज किसान एक जगा इकठा होते और बातलों को ताकते रहते कि कब बारिस हो और वे खेतों में लोड सके आज भी सभी बारिस के इंतिजार में बैठे हुए थे कि तभी किसी ने कहा अरे ये हरिया कहा रह गया दो-तीन दिन से वो आ नहीं रहा कहीं मेहनत मज़दूरी करने सहर तो नहीं चला बात हसी में टल गई पर जब अगले दो-तीन दिन हरिया दिखाई नहीं दिया तो सभी उसके घर पहुचे बेटा तेरे बाबू जी कहा है हरिया के बेटे से किसी ने प्रश्र किया पापा खेत में काम करने गए है बेटा यह कहते हुए अंदर की और भागा खेत में काम करने सभी को बड़ा आश्चर हुआ कि हरिया ऐसा कैसे कर सकता है लगता है इस गर्मी में हरिया पगला गया है किसी ने चुटकी लिए और सभी ठाहा का लगाने लगे लेकिन सबके अंदर कौतूहल था कि हरिया खेत में क्या कर रहा होगा और सभी उसे देखने के लिए चल पड़े उन्होंने देखा कि हरिया खेत में गड़ा खोंद रहा था अरे हरिया तु ये क्या कर रहा है कुछ नहीं बस बारिस होने की तैयारी कर रहा हूँ जहां बड़े बड़े जतन करने से बारिस नहीं हुई वहां तेरा ये गड़ा खोदने का टोटका कहा काम आने वाला कर इसमें धेर सारा पानी इकठा कर सको ताकि अगली बार बारिस के बिना भी कुछ दिन काम चल जाए। इस बार का ठीकाना नहीं और तु अगली बार की बात कर रहा। महिनों बीद गए और एक बून नहीं टपकी। आस्मान से ये बेकार की मिहनत में समय बर्बाद मत कर चल हमारे साथ वापस चल लेकिन हरिया ने उनकी बात अंसुनी कर दी और कुछ दिनों में अपना जलासे तयार कर दिया। ऐसे ही कई दिन और बीद गए पर बारिस नहीं हुई। फिर एक दिन अचानक ही रात में बादलों के गड़गड़ा हट सुनाई दी, बिजली चमकने लगी और बारिस होने लगी, मिट्टी की भीनी भीनी खुजबू सारे इलाके में फैल गई, किसानों के चेहरे खेल उठे, सभी सोचने लगे कि बस अब उनके बुरे दिन खत्म हो जाएगे, लेकिन ये क्या कुछ देर बरसने के बाद बारिस थम गई और किसानों की सिचाई शुरू तो हो सकती थी, लेकिन सिचाई के लिए और भी पानी की जरुवत पढ़ती, किसान मायूस हो अपने घरों को लोट गए, दूसरी तरफ हरिया भी अपने खेट पहुचा और लबा लब भरे छोटी से जलासे को देखकर खुस हो गया, समय गवाए बिना उस खेट, दोस्तों जब कंडिसंस सही नहों, तो ऐसे में अधिकतर लोग बस उसके सही होने का इंतिजार करते रहते हैं, और उसे लेकर परिसान रहते हैं, जबकि करना ये चाहिएगी, खुद को उस वक्त के लिए तैयार करना चाहिए, जब परिस्थितियां बदलेंगी, जब सूखा खत्म होगा, जब बारिस आएगी, क्योंकि ये प्रकिती का नियम है, दिन के बाद रात, तो रात के बाद दिन आना ही आना है, हमारा बुरा व खायता उठाने के लिए खुद को तयार कर रहे हैं, क्या आप जब अपरचुन्टी आने पर उन्हें ग्रैप करने के लिए तैयारी कर रहे हैं, या बस उनके ना होने का रोना रो रहे हैं, बस इतना समझ देजिए कि आज आप क्या कर रहे हैं, यही तै करेगा कि कल आप क् इसलिए अगर अस्फल लोगों की भीड का हिस्सा नहीं बलकि मुठी भर काम्याब लोगों के ग्रुप का पार्ट बनना चाहते हैं तो इस आज को अपना बनाईए उठाईए अपने आउजार और तैयारी करिए लहलहाती फसल की बारिस बस होने ही वाली है यह कहानी सिखाती है कि हमें अपने मेहनत को बंद नहीं करना चाहिए और लगातार अपने प्रयास को जारी भी रखना चाहिए और प्रयास को जारी रखने के लिए प्रद्दिन सुबा साढ़े पांच बचे एक नई कहानी एक नई उमंग से करे दिन की सुरुआत तब तक के किजिए शेयर किजिए अपने स्मित्रों में भी और कमेंट जरूर करिए और चैनल को अभी तर सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और नई नई बहतरी मोटिवेस्टर इस्टोरी आपको मिलती रहे इसके लिए प्रेस बेल आए